उत्तर भारतीय जब मंदिरों की खूबसूरती की बात करते हैं तो अक्सर दक्षिण की ओर जाने का जिक्र करते हैं और दक्षिण के मंदिरों का जिक्र इसलिए होता है कि वहाँ की खूबसूरती हर चीज़ को टक्कर देती है। यूँ तो दुनिया में सेवन वर्ल्ड्स ऑफ वंडर की बात की जाती है, लेकिन दक्षिण के मंदिरों की खूबसूरती हर चीज़ को टक्कर देती है। भारत में ताजमहल में घूमने आने वाले लाखों लोग होते हैं, लेकिन दक्षिण भारत के मंदिरों में जाने वाली तादाद का भी कोई मुकाबला नहीं है। ऐसे में Noida में एक ऐसा मंदिर है जिसकी भव्यता देखकर ही लगता है कि ये यहाँ का नहीं है, ये यहाँ से अनजान है या फिर विदेशी है। ऐसे में आपको बता दें कि गढ़ी चौखंडी ये इलाका है जो कि नोएडा सेक्टर 121 में आता है। यहाँ से हम निकल रहे थे, लेकिन एक बोर्ड जिसने हमारा ध्यान आकर्षित किया वो इसलिए क्योंकि उड़ीसा की भाषा में वहाँ पर मंदिर का नाम लिखा था। अब भला उत्तर भारत में उड़ीसा भाषा से किसी चीज़ का लिखा होना बताता है कि यहाँ कुछ अद्भुत हो रहा है, यहाँ कुछ अलग हो रहा है। तो यह मंदिर है जिसको हम बोर्ड के साइन से देखते हुए अंदर आते हैं और इस मंदिर की भव्यता देखकर हम ठहर जाते हैं और आज का कार्यक्रम आवाज़ यहीं से होने जा रहा है। नमस्कार, मेरा नाम है कावेंद्र चौहान और आज मैं आपको दिखाऊंगा उत्तर भारत में पनपते दक्षिण भारत मंदिर की एक अलग पहचान, जिसकी अद्भुत, अकल्पनीय और अविश्वसनीय सोच, जिसकी बनावट हम आपको बड़े करीब से दिखाएंगे और आपको समझाएंगे कि आखिर मंदिर की खूबसूरती भी किस कदर हावी हो सकती है अन्य अदर खूबसूरतियों पर। तो ये मंदिर की सीढ़ियां हैं जहां से हम मंदिर के अंदर जाएंगे और देखेंगे कि मंदिर में किस तरह से काम चल रहा है, किस तरीके से कारीगरी की जा रही है। ऐसे में आपको बता दें कि Noida में चूंकि मंदिर है, लेकिन Noida Noida नहीं है। Noida भी दो भागों में आता है। एक भाग वो है जो दरअसल सीमेंट का जंगल कहा जाता है, जहां पर लोग ऐसे घरों में रह रहे हैं, ऐसा लगता है कि मानो बड़े-बड़े पिंजड़े हैं, वहां पर छोटे-छोटे तोते पक्षियों की तरह लोग रहने को मजबूर हैं। लेकिन अभी खुश होने की ज़रूरत है क्योंकि Noida में सीमेंट का जंगल ही नहीं बल्कि हम अपनी संस्कृति से भी जुड़े हुए हैं। तो ये हमारी संस्कृति है और कितनी खूबसूरत है ये उत्तर भारतीय भी देखेंगे और Noida के हमारे जो लोग हैं वो भी देख सकेंगे। हालांकि ये अभी निर्माणाधीन है, निर्माण हो रहा है, लेकिन निर्माण भी इतना खूबसूरत है कि जिस पे बात करने को जी चाहता है। यहाँ की खूबसूरती बिल्कुल अलग दिखती है। यहाँ की खूबसूरती बताती है कि सब कुछ कितना अद्भुत है। तो ये पंडित जी का आगमन हो रहा है। पंडित जी नमस्कार, नाम क्या है पंडित जी आपका?
देवाशीष मिश्रा है।
देवाशीष मिश्रा नाम है पंडित जी आपका। तो ये भव्य मंदिर बन रहा है, तो puri jagannadh जो उड़ीसा में है उन्हीं की तर्ज पर, उन्हीं की तरह डिजाइन में मंदिर है ये।
जी। जी।
तो यहाँ पर जो कारीगर हैं वो कहाँ से हैं?
ये उड़ीसा का है।
उड़ीसा के कारीगर हैं ये सब, यहाँ का कोई कारीगर नहीं है,
नहीं नहीं नहीं,
तो सब उड़ीसा से कारीगर आए हुए हैं। तो थोड़ा सा मंदिर के बारे में बताइए। ये पत्थर बड़ा अलग तरीके से कटाई है इनकी, कटाई जो है ये पत्थरों की, ये बनने के बाद तो बड़ा खूबसूरत सा लगेगा।
भव्य मंदिर लगेगा।
हम्म
ये कटाई मशीन से होता है।
हम्म
आप देखोगे मशीन में अभी कटिंग वाले कहाँ चले गए हैं, थोड़ा आप देखोगे तो ये आएगा।
हम्म हम्म। अच्छा, तो ये कटाई जो है मशीन से होती है और पंडित जी बता रहे हैं जैसा कि बनने के बाद अलग ही दिखेगा, बहुत आकर्षक दिखेगा और बहुत ज़्यादा सुंदर दिखेगा। तो ऐसे में ये मंदिर है, इस मंदिर को जब हम यहाँ से भी देखते हैं तो भी आंखें ठहरी की ठहरी रह जाती हैं। पंडित जी हमारे साथ हैं, पहले कह रहे थे कि कैमरा फोबिया है और कैमरे के सामने आने से इनकार कर रहे थे, लेकिन जैसे जैसे कैमरे के सामने आते जा रहे हैं वैसे वैसे खुलते जा रहे हैं। ये चीज़ और जानना चाह रहा था कि ये जो पिलर है, एक पिलर को अमूमन बनाने में जैसे कि मान लीजिए एक दिन लगता है, तो इस पिलर को बनाने में कितना समय लग रहा होगा?
जी, कम से कम ये तो पंद्रह के सोलह दिन लग जाएगा एक पिलर बनाने के लिए।
एक पिलर बनाने के लिए पंद्रह से सोलह दिन लग जाएगा।
जी,
ठीक है, तो ये बात भी ठीक है क्योंकि एक पिलर में जो डिटेलिंग है उस डिटेलिंग में उतना काम है जितना एक सामान्य पिलर की पूरी रंगाई पुताई तक पहुंचता होगा। तो ये मंदिर यहाँ पर मैं दिखाना चाहूँगा कि ये जो पहला गुंबद है, जहां से हम सीढ़ियां चढ़ के आए, पहला गुंबद जो है ये बन चुका है। कितना समय हो गया इसको बने हुए पहले गुंबद को? ये ये तो बन चुका है,
ये तो एक साल जैसा लग गया।
एक साल लग गया। तो इसमें अभी क्या कुछ काम रह गया है?
हाँ, काम रह गया, नीचे से काम रह गया और अभी एक दो महीने में काम ख़त्म हो जाएगा इसका।
एक दो महीने लगेंगे, इसका भी पूरा काम जो है खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से भी ये मंदिर है। ये दो जो हैं, ये दो गुंबद हम देख पा रहे हैं पंडित जी, ये दोनों पहले से बने हुए हैं, ये दोनों पहले से बने हैं।
हाँ हाँ,
ये किनके मंदिर हैं, कौन से भगवान के मंदिर हैं ये?
ये शिव का है और माता रानी का है।
शिव जी का मंदिर है और माता रानी का मंदिर है। तो ये जो मंदिर है दरअसल ये पहले के बने हुए हैं और बाद में ये मंदिर जो है इसका निर्माण जो है चल रहा है। ये puri jagannadh जो उड़ीसा में मंदिर है, जिसकी रहस्य की कहानियाँ भी काफ़ी अलग हैं, उन्हीं की तर्ज पे सिमेट्रिकल उसी की तरह बनाया जा रहा है। आपका नाम काफ़ी जिक्र हो रहा था नीचे आपका, रामचंद्र बिश्नोई जी।
रामचंद्र बिश्नोई।
बताया जा रहा है कि आप सौ से ज़्यादा मंदिर बना चुके हैं।
हाँ, हो गया है।
इस मंदिर को भी आप ही बना रहे हैं?
हाँ जी,
आप ही बना रहे हैं, आप हेड कारीगर हैं।
मैं कारीगर हूँ, हेड कारीगर।
तो क्या मतलब मंदिर की जो शिल्प कला है, जो डिजाइन है, वो ही बिल्कुल अलग से दूर से दिखती है।
वो हमारे puri jagannath mandir का उत्कलीय कला है।
puri jagannadh जी वो तो बहुत बड़ा है और उनका ही ढांचा में ये बन रहा है।
अच्छा, उन्हीं की डिज़ाइन पे इसको बनाया जा रहा है। तो जब पहली बार आपको ये मिला होगा कि ऐसा मंदिर बनाना है,
हाँ, Noida में फास्ट ही मंदिर होगा।
Noida में फर्स्ट मंदिर होगा, जब आपको पहली बार कहा गया कि आपको ये मंदिर बनाना है,
हाँ,
तो इसको कैसे सोच के तो मन
नहीं ठीक है, बढ़िया लग रहा है, भगवान का काम हो रहा है और ये हिंदू धर्म का के ये है जगन्नाथ संस्कृति का, और ये Noida उत्तर प्रदेश में फास्ट होगा ये।
ठीक है, तो विष्णोई जी आपका नाम है।
जी, रामचंद्र
विष्णोई जी को भी ज़रा गौर से देख लीजिएगा, सौ से ज़्यादा मंदिर बना चुके हैं और अभी जो यात्रा है वो लगातार जारी है। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको, आप मंदिर बना रहे हैं। आप मंदिर कमेटी के सदस्य हैं, तो मंदिर की जो कमेटी आप बता रहे हैं कि धीरे धीरे सदस्य जो बढ़ते चले जा रहे हैं, तो मंदिर कमेटी किस तरीके से काम कर रही है, किस तरीके से, क्योंकि काफ़ी इसमें बनाने में बड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है, काफ़ी ध्यान लगता है इसमें, काफ़ी चीज़ें हैं जिनको देखना पड़ता है एक एक चीज़, तो मंदिर कमेटी किस तरीके से मैनेज कर रही है सारी चीज़ों को?
ऐसे ही मेंबर जैसे होते हैं उन्हीं की से मैनेज करते हैं हम लोग। मेंबर से कुछ चंदा आता है उसी से काम चलता है। ये देते होंगे, हाँ वो भी देते होंगे।
अच्छा, भक्त लोग भी चंदा देते होंगे। दक्षिण भारतीय मेरे हिसाब से Noida में ज़्यादा है नहीं, Noida में ज़्यादा नहीं, ठीक है।
नहीं, ज़्यादा नहीं।
तो आप इस मंदिर का जो निर्माण है उसको देख रहे हैं, उसकी देख रेख कर रहे हैं, उसका मैनेजमेंट देख रहे हैं। मंदिर कमेटी में भी कितने सदस्य हैं?
130 करीब है।
130 करीब हैं। तो कहाँ से हैं सारे, यहीं से हैं कि उड़ीसा से भी हैं?
सब उड़ीसा से बेलम करते हैं, रहते हैं यहीं Noida में रहते हैं, कोई दिल्ली रहता है ऐसे।
अच्छा अच्छा, आप उड़ीसा के जितने लोग हैं वो सारे एक साथ आ गए हैं। विष्णोई जी भी उड़ीसा के हैं क्या?
ननो हाँ, उड़ीसा के हैं।
आप भी उड़ीसा से हैं? कितना समय हो गया Noida में रहते हुए?
Noida में अभी चल रहा है तीन साल हो गया, पहले से भी तो चल रहा था, ये कोरोना की वजह से अब दो साल काम बंद था।
अच्छा, इसकी शुरुआत कब हुई थी, इस मंदिर की नींव कब रखी गई थी, शुरू कब हुआ था बनना?
और वो मेरे ख्याल से ये तो मंदिर बहुत पुराना है, तीस साल के मंदिर है।
नहीं, puri jagannath mandir की नींव कब रखी गई थी?
ये उन्नीस में हुआ था, दो हज़ार उन्नीस में जी, कार्तिक महीना यार दो हज़ार उन्नीस में ही शुरू हुआ था।
उन्नीस में शुरू हुआ था, तब से आप यहीं हैं।
अब दो साल हुआ, अभी कोरोना की वजह से भगवान का काम थोड़ा ढीला चल रहा है।
तो ये जो सामने है, इसके अंदर puri jagannadh भगवान की मूर्ति शायद स्थापित की जाएगी।
जी जी जी,
इसके अंदर पूरी भगवान जगन्नाथ जी की मूर्ति होगी और बाकी अन्य भगवानों की भी
उधर है सब कुछ है।
अंडरग्राउंड है, आगे भी है। मतलब ये जो जगह है, ये जो दिख रही है अभी बन रही है, इसलिए इसके अंदर नहीं जा सकते, निर्माणाधीन है। इसके अंदर जो है भगवान puri jagannath की मूर्ति स्थापित की जाएगी, है ना?
हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
और बाकी जो और भी भगवान हैं उनकी भी मूर्तियों के लिए जगह है अलग अलग।
जगह है, ये भी बन रहा है, देखिए ये भी
ये बिमला मंदिर है, ये माता बिमला है,
ये ये क्या मंदिर है?
ये
ये माता बिमला।
तो तो ये छोटे छोटे मंदिर जो हैं वो भी यहाँ पर बनेंगे। तो ये मंदिर कमेटी के सदस्य थे और साथ ही साथ हेड कारीगर थे। हेड कारीगर भी होते हैं, ये अक्सर कम सुनने को मिलता है क्योंकि हमारे इधर तो सीमेंट और ईंट का जो काम करते हैं उसमें हेड कारीगर ना होकर हेड मिस्त्री होते हैं, लेकिन यहाँ पर हेड कारीगर जैसी भी चीज़ होती है। ये खूबसूरत है क्योंकि मंदिर भी खूबसूरत है और हम आपको मंदिर दिखा रहे हैं। हालांकि मंदिर दिखाने का कोई अन्य मकसद नहीं है, बस ये है कि Noida को ये Noida से थोड़ा अलग करता है। मतलब ये मंदिर जब दिखता है तो हमको बताता है कि हम Noida में तो हैं, लेकिन थोड़ा सा इसमें उड़ीसा भी है। किस तरीके से उड़ीसा के कारीगर, उड़ीसा का मैनेजमेंट, उड़ीसा के लोग और उड़ीसा के द्वारा मिला गया चंदा इस मंदिर को Noida में खूबसूरती के तौर पर स्थापित करने जा रहा है। तो puri jagannadh भगवान का ये मंदिर यहाँ पर बन रहा है, जिसके बिल्कुल पीछे अगर आप देखेंगे तो आपको वही टिपिकल Noida दिखेगा, वही इमारतें, वही छोटी-छोटी बालकनियाँ और वही छोटे-छोटे कमरे। तो ये Noida जो है वो टिपिकल Noida भी आपको यहाँ देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ टिपिकल Noida को देखते देखते जब आप धीरे धीरे जैसे हमारा कैमरा पैन हो रहा है वैसे वैसे खुद को पैन करेंगे तो आपको सांस्कृतिक विरासत, सांस्कृतिक मंदिर और भव्य शिल्पकला के भी दर्शन होंगे, और जो आपको बताएगा कि हमारी संस्कृति दरअसल अभी किस ओर है। हम अपनी संस्कृति से अभी भी जुड़ाव महसूस करते हैं, जो दरअसल हमको ये दिखाती है कि किस तरीके से हमारे देश के अंदर जो मंदिर हैं वो कितने भव्य हो सकते हैं, उनकी शिल्पकला की कितनी अनूठी दास्तां हो सकती है, किस तरीके से कारीगर आज भी इस मंदिर को बनाने की शिद्दत रखते हैं। मैं शिद्दत शब्द का प्रयोग करूंगा, शिद्दत रखते हैं, क्योंकि इस मंदिर को बनाने के लिए जिस तरीके का पेशेंस चाहिए, जिस तरीके की मेहनत चाहिए, वो मेहनत हर किसी के बस की बात नहीं। तो एक हिस्सा जो हमने आपको दिखाया वो निर्माणाधीन है, लेकिन जो पहले से निर्माण हो चुका है उसकी ये तस्वीर है। ये श्री जगन्नाथ मंदिर लिखा हुआ है, ऊपर उड़िया में भी लिखा हुआ है, हालांकि मैं पढ़ नहीं सकता, लेकिन ये श्री जगन्नाथ मंदिर ही लिखा हुआ है। नीचे सेक्टर 121 से लिखा हुआ है, और साथ ही साथ ये वो है जो बताया गया है कि कहाँ से किस तरीके का चंदा जो है वो मिला है। अब हम इस काम में कितना खर्चा हुआ है ये लिखा हुआ है। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि सिंह द्वार पर 5 लाख, मुख्यशाला पर 5 लाख, मुख्य द्वार पर 2.5 लाख। तो ये सब खर्चा भी लिखा हुआ है और साथ ही साथ पर्चा भी लगा हुआ है। तो आवाज़ गूंज रही है, हल्की सी इको हो रही है क्योंकि खाली खाली सा है। कहाँ पर है भगवान जी? अच्छा, नीचे है भगवान जी। तो ये जो है ये जगह है जहाँ से हम नीचे उतरते हैं। ये इसको कहा जाए तो सीधे बेसमेंट होगा जहाँ से हम आए हैं शायद। ये ऊपर ही था मंदिर, इसके ऊपर ही जो है मंदिर का निर्माण कार्य कल चल रहा है। आप यहाँ पुजारी हैं?
जूता खोल दीजिए। हाँ जी।
हाँ हाँ, पुजारी हैं आप। तो यहाँ जो है अंदर भगवान जी हैं, तो इसके अंदर चलेंगे, देखेंगे। मोजा पहने रह सकते हैं? हाँ ठीक है। तो अरे भगवान जी हैं, तो यही भगवान जी की जो मूर्तियां हैं इनको अंदर स्थापित किया जाएगा। आपको ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें दिखा रहे हैं जो मंदिर ऊपर निर्माणाधीन है सेक्टर 121 Noida के गढ़ी चौखंडी में। तो ये वो मूर्तियां हैं जिनको स्थापित किया जाएगा। हाँ पंडित जी,
हाँ जी,
इन्हीं मूर्तियों को स्थापित किया जाएगा। थोड़ा सा बताइए मंदिर के बारे में।
ये तो मंदिर दस साल से भगवान जी यहाँ पूजा पाते हैं। हम लोग का ओडिया लोग का जो यहाँ ट्रस्ट है, ओडिया लोग बोलने से भूल होगा, इसमें सब जैसे बंगाली बोलिए, हिंद बिहारी बोलिए, यहाँ का यूपी का आदमी बोलिए, सब मिला हुआ है। सब मिला के भगवान जी का मंदिर बना रहा है। वो भगवान जी का मंदिर जब स्थाप कंप्लीट पूर्ण काम हो जाएगा, भगवान जी जाके उधर बैठेंगे और उधर ही पूजा पाएंगे।
ठीक है, भगवान जी उधर ही बैठेंगे, उधर ही पूजा पाएंगे। तो ये भगवान जगन्नाथ की तस्वीरें हैं, जो मंदिर, भव्य मंदिर, निर्माणाधीन मंदिर है जो बन रहा है, उनके अंदर आपको बता दूं कि इन्हीं मूर्तियों का स्थापित किया जाएगा।
ये बात जरूर टीवी में दिखाइएगा।
तो बिल्कुल
अगले जनवरी तेईस तारीख को भगवान जी का जो मंदिर है स्वर्णमद पूर्ण पूर्ण होगा। उसमें हम सारी भक्त लोग को अनुरोध करेंगे कि वो लोग उसी पूजा में आए, जनवरी तेईस तारीख को आए, अपना शक्ति तक, शक्ति का हिसाब से भगवान जी को जो सके दान कर सके और पूर्ण होगा जो स्वर्णमोद, उसमें आपका शक्ति सा हिसाब से कुछ भी सस्य हो और कुछ रुपया हो या स्वर्ण अलंकार हो, कोई भी धातु हो, उसमें दे करके पुण्यता लाभ करे, भगवान जी श्री भगवान जगन्नाथ जी का आशीर्वाद प्राप्त करे।
ठीक है, तो पंडित जी कुछ कह रहे हैं, इस पर गौर करिएगा, ध्यान से इसको सुनिएगा। तो ये मूर्तियां हैं जिनको स्थापित किया जाएगा, ऊपर निर्माणाधीन मंदिर है जिसकी हमने आपको तस्वीर दी है। कब तक पंडित जी लगता है, कब तक उम्मीद है कि कब तक मंदिर बनकर तैयार हो जाएगा और भगवान?
अभी अभी तो पच्चीस तेईस जनवरी को स्वर्णमोद पूजा होगा।
हाँ
वो पूजा हो कंप्लीट हो जाने से फिर भी तो मंदिर पूरा कंप्लीट करने में कम से कम एक डेढ़ साल लग जाएगा। उसका बाद भगवान जी अपना मंदिर में जाएंगे, गर्भगृह में सिंहासन में बैठ के पूजा पाएंगे।
ठीक है, हम फिर आपसे डेढ़ दो साल बाद मुलाकात करेंगे जब भगवान जी ऊपर आएंगे, जब ऊपर निर्माणाधीन मंदिर में जब भगवान जी स्थापित हो जाएंगे। तब तक के लिए जय श्री puri jagannadh भगवान।
जय श्री जय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ।
आवाज़ के कार्यक्रम में हमेशा हमारा यही मकसद रहता है कि जो आवाज़ कहीं ना कहीं दब गई है, जो आवाज़ दरअसल सुनाई नहीं जा रही है और जो आवाज़ दरअसल भाव भंगिमा के द्वारा सुनी जानी चाहिए थी वो नहीं सुनी जा रही। तो तस्वीरें बहुत कुछ कहती हैं कई दफ़ा, लेकिन तस्वीरों को स्वर देना भी हमारा काम है। अगर पत्रकारिता ये पेशा नहीं है तो फिर क्या पेशा है? पत्रकारिता समाज का आईना होना चाहिए और हर समाज की चीज़ों को हमें दिखाना भी आना चाहिए। तो मंदिर को दिखाने का हमारा मकसद बस इतना महज है कि हम सिर्फ विदेशों की खूबसूरती पर तालियां ना बजाएं, विदेशों की इमारतों की खूबसूरतियों को अपने यहाँ तस्वीरों में ना संजोएं, बल्कि भारत में जो खूबसूरती जन्म ले रही है, जो हमारी विरासत है, उसको भी सोचें, समझें, उस पर भी बात करें। तो फिलहाल के लिए इतना ही आवाज़ के कार्यक्रम में आज के लिए धन्यवाद।